पहाडों की रानी शिम्ला में परेचकों की आमद बढ़ना शुरू हो गई है। और स्थानी लोगों को किसी भी तरह की दिक्कतों से दोचार ना होना पड़े। इंचालित करने से लेकर के एडिशनल पार्किंग्स को चिनित करने से लेकर के सुरक्षा वैवस्ता को सही तरीके से स्तापित करने के लिए आल कंपोनेंट्स जो हैं हमने इसमें इंकलूड किये हैं और कुल मिलाकर जो परिस्तिती है उसमें ये है कि ट्राफिक अच्छा परबंधन करेंगे कोशिश हमारी प्रयाप्त मातरा में ये रहेगी कि हर टोरिस जो है वो कैपिटल सीटी हमें जो है पहुँचे और इन एडिशन टु देस मैं ये कहना चाहूँगा कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जो यातरी या टोरिस आते हैं उनका ये होता है कि उनको शिमला कैपिटल पे न जादा अतरिक्त जवान तैनात किये गए हैं निगरानी के लिए पुलिस की वरिश अधिकारी मौजूद रहेंगे शेहर में CCTV के जरिये हर गतिविधी पर नजर रहेगे पुलिस निगरानी के लिए ड्रोन कैमरे का भी इस्तमाल करेगी एंट्री पॉइंट पर गाड़ियो को सहयोग के लिए मशीनरी भी तैनात रखने के लिए कहा गया है वहीं पुलिस ने नई साल के दुरान शेहर में एक लाग से जादा वहानों के आने की उमीद जताई है गौर रहें कि हर साल क्रिसमस और नई साल पर देश भर से शिमला परेटक पहुचते हैं तो वहीं इस पार भी एक लाग से जादा परेटकों के शिमला आने की उमीद है जिसके लिए पुलिस प्रश्वासन ने पुकता इंतजाम किये हैं शिमला से कमल ठाकोर सूर्या समाचार